Hello student, today we have learn class eight Hindi पाठ आठ, एक सांस आज़ादी के। इसे लिखा गया है डॉक्टर जीवन यदु के द्वारा, ठीक है। ये जो पाठ है ना वो क्या है, छत्तीसगढ़ी में है, ठीक है ना। तो हम लोग इसको समझेंगे और इसका अर्थ समझने की कोशिश करेंगे। हम लोग ना इसे हिंदी में समझेंगे, ठीक है ना। देखिए इस, इस पढ़ते हैं इसे। पहला है, जियत जागत मनखे बर जे धर्म बरोबर होथे, एक सांस आजादी के सौ जन्म बरोबर होथे। देखिए इसमें जो आएगा ना, इसमें आपको ना संदर्भ लिखने के लिए आएगा, प्रसंग लिखने के लिए आएगा, व्याख्या लिखने के लिए आएगा। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे इसमें संदर्भ। संदर्भ संदर्भ क्या होगा? प्रस्तुत पंक्ति हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी के एक सांस आजादी के से लिया गया है। इसके कवि डॉक्टर जीवन यदु जी है, ठीक है। प्रसंग प्रसंग जो है ना, हम लोग पहले व्याख्या समझेंगे, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसका प्रसंग बताएँगे, ठीक है ना। देखिए इसमें बताया क्या गया है। पहला है, जियत जागत मनखे बर जे धर्म बरोबर होथे। तो देखिए पहले लाइन का मतलब क्या है। पहले लाइन में कवि जीवन यदु जी है ना, वो बोलना चाहते हैं ना कि जो जीवित है ना, जियत मतलब कि जो जीवित है ना, और कवि कहते हैं कि जीवित व्यक्ति के लिए, जीवित व्यक्ति के लिए जो आजादी है ना वो धर्म के बराबर होती है। मतलब कवि ने ना इसमें ना स्वतंत्रता के बारे में, मतलब कि आजादी के महत्व के बारे में बताया है, ठीक है। एक सांस आजादी के सौ जन्म बरोबर होते, मतलब कवि कहते हैं ना कि आजादी की जो एक सांस होती है ना वो क्या होती है, वो ना सौ जन्मों के बराबर होती है। किसके, जो कि क्या होती है, जो लोग ना गुलाम में रहते हैं उनके। तो एक सांस आजादी के का मतलब यही है ना कि आजादी में यदि आप एक भी सांस ले लेना तो क्या है, सौ जन्म की वो बराबर होती है। अर्थात आप कह सकते हैं ना कि इस पंक्ति में कवि ने आजादी के महत्व को बताया है। और कवि कहते हैं ना कि जो व्यक्ति जीवित है ना उनके लिए जो आजादी है ना वो क्या है, धर्म के बराबर है। और उनके लिए आजादी की एक सांस क्या होती है, सौ जन्म के बराबर होती है। मतलब कि गुलामी के सौ जन्म जी लो या आजादी में रह करके आप एक सांस ले लो, वो दोनों क्या है, बराबर है, ठीक है। तो देखिए हम लोग ना इसमें संदर्भ बता चुके थे और व्याख्या पढ़ चुके हैं। अब पढ़ेंगे प्रसंग। तो प्रसंग इसमें आप बोल सकते हैं ना कि इस पंक्ति में कवि ने ना आजादी के महत्व के बारे में बताया है, ठीक है। जेकर चेथी म जुड़ा कस माड़े रथे गुलामी, जेन जोहारे बैरी मनला घोलंड के लाल लामा लामी, नावले ज़्यादा जग में होकर ओकर होत ग बदनामी, अइसन मनखे के ज़िंदगी बेशरम बरोबर होथे। ठीक, देखिए फ़र्स्ट लाइन देखिए, जेकर जेथी म जुड़ा कसे माड़े रथे गुलामी, मतलब जेकर चेथी में मतलब कि जिनके गले में, जिनके गले में गुलामी का ना जुड़ा कसा हुआ रहता है ना, जुड़ा बंधा हुआ रहता है। जेन जो हारे बैरी मन ल घोलंड के लामा लामी, मतलब कि जो क्या करते हैं, जो ना दुश्मनों का साथ देते हैं या जो कि क्या करते हैं, दुश्मनों को प्रणाम करते हैं ना, उनका नावले ज़्यादा जगमा हो ओकर होत गा बदनामी, उनका ना नाम से ज़्यादा ना जग में क्या होता है, बदनामी होता है। ऐसन मनखे के ज़िंदगी बेशरम बरोबर होते, और ऐसे लोगों, ऐसे मनुष्यों की जो ज़िंदगी होती है ना, वो बेशरम के बराबर होती है। ठीक है ना, समझ में। इसमें आप बोल सकते हैं ना कि इस पंक्ति में कवि कहना चाहते हैं ना कि जिनके गले में गुलामी का ना जुड़ा बंधा हुआ रहता है और जो क्या करते हैं, और जो जोहारे मतलब कि जो प्रणाम करते हैं, जो लोग क्या करते हैं, जो इंसान दुश्मनों को क्या करते हैं, प्रणाम करते हैं, नावले ज़्यादा मतलब कि उनका ना नाम से ज़्यादा क्या होता है, जग में बदनामी होता है। ऐसन ऐसे ऐसे मनुष्यों की जो ज़िंदगी होती है ना, वो बेशरम के बराबर होती है। ठीक है ना, यही बताया गया बेशरम के बराबर या ऐसे चापलूस व्यक्तियों की जो ज़िंदगी होती है ना, वो बेशरम के बराबर होती है। ठीक है, अब इसका प्रसंग क्या हो जाएगा, तो प्रसंग में आप बोलेंगे ना कि कवि ने ना क्या किया है, चापलूस व्यक्तियों के बारे में बताया है कि उनकी ज़िंदगी कैसी होती है। ठीक है, थर्ड है, लहू के नदिया तौर निकलथे बीर ह जतके बेरा, सूरज निकलथे मेट के करिया बादल वाला घेरा। देखिए इसमें ये बोला गया है ना, कवि कहते हैं कि जो देश के वीर सपूत है, जिस समय आज़ादी की लड़ाई के लिए लड़कर निकलता है या लड़कर आता है, मतलब कि जो कि लहू की जो नदियाँ है ना, वो पार करके आता है, मतलब सूरज निकलते मेट के करिया बादर वाला घेरा, तब जो होता है ना, स्वतंत्रता का जो सूरज है ना, वो निकलता है गुलामी के काले बादलों को मिटाकर। तब गुलामी के का, काले बादलों को मिटाकर स्वतंत्रता का सूरज निकलता है या उदय होता है। कवि कहते हैं कि वीर देश के वीर सपूत आज़ादी की लड़ाई के लिए जब आता है तो क्या करता है, उससे होता ये है कि जो गुलामी रूपी बादल है ना, जो कि पूरे देश पर मंडरा रहा है, उसको क्या करता है, दूर करता है और उससे स्वतंत्रता का सूरज उदय होता है। ठीक है, उजियारी ले तभी उसलथे अंधियारी के डेरा, सब परानी बर आजादी करम बरोबर होथे। उजियारी ले तभे उसलथे अंधियारी के डेरा, इसका मतलब है ना कि जब जो सूरज का प्रकाश है ना, सूरज के प्रकाश से जब अंधेरा क्या होता है, अंधेरे का जो साम्राज्य है या गुलामी रूपी जो अंधेरा है ना, जब वो खत्म होता है ना, सबे परानी बर आजादी करम बरोबर होते, तब सभी व्यक्तियों के लिए, तब तब सभी व्यक्तियों के लिए जो आज़ादी है ना वो कर्म के बराबर होती है। ठीक है, अर्थात हम कह सकते हैं ना कि हमारा जो पहला कर्तव्य है ना वो क्या है, आज़ादी है। ठीक है ना, तो देखिए इसका मतलब फिर समझते हैं। अर्थात कवि कहते हैं कि जब देश के वीर सपूत आज़ादी की लड़ाई के लिए आता है तो उससे गुलामी रूपी बादल क्या होता है, हटता है और सूरज, स्वतंत्रता का सूरज क्या होता है, उदय होता है। और जिससे सूरज के प्रकाश से अंधेरे का जो साम्राज्य है ना, डेरा मतलब साम्राज्य क्या होता है, खत्म हो जाता है। और जो मनुष्य है ना, जो भी इंसान है, जो भी व्यक्ति है ना, उनके लिए आज़ादी क्या होती है, कर्म के बराबर होती है। ठीक है, इसमें आप लोग प्रसंग क्या बोलेंगे, इसमें आप प्रसंग बोलेंगे कि प्रस्तुत पंक्ति में कवि ने अंधकार रूपी गुलामी के खत्म होने व स्वतंत्रता का सूरज उदय होने की बात की है। ठीक है, नेक्स्ट है, जेला नहीं है आजादी के एको कनी चिन्हारी, पर के कोठा के बैला मन चरथे ओकर बारी। मतलब कवि कहते हैं ना कि जिस व्यक्ति को जिस व्यक्ति को आज़ादी का ज्ञान, मतलब कि आज़ादी के बारे में कोई पता नहीं है, उसके महत्व के बारे में कुछ पता नहीं है ना, वह वही बोल रहे हैं। कवि कहते हैं कि जिस व्यक्ति को ना आज़ादी के बारे में ज्ञान नहीं है, उसके महत्व के बारे में नहीं पता है, एको चिन्हानी पर के कोठा के बैला मन चरथे ओकर बारी। और उसके घर में क्या हो रहा है, उसके घर में ना दूसरों के लिए कोठा के बैला, कोठा के बैला मतलब कोठा मतलब होता है गौशाला के, मतलब कि बैल जहाँ रहती है ना वहाँ, तो उस, उसके घर में क्या हो रहा है, दूसरे व्यक्तियों का क्या हो रहा है, काम हो रहा है, मतलब कि शासन चल रहा है। आजादी के बासी आग बिरथा सोनहा थारी, सोन के पिंजरा में आजादी भरम बरोबर होथे। तो आजादी के बासी आगू बिरथा सोनहा थारी, इसका मतलब आजादी की जो बासी रोटी है ना वो क्या है, वो कहीं ज्यादा बेहतर है, कहीं ज्यादा अच्छा है सोने की जो थाली में जो खाना है ना, उससे तो मतलब आज़ादी की बासी रोटी वो ना सो अमीरों के ना स्वादिष्ट भोजन से क्या है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। देखिए, यहाँ पर बासी आगू मतलब ना कि जो बासी मतलब कि गरीबों का जो खाना है ना, गरीबों का जो भोजन है, सोनहा थाली, सोनहा मतलब कि जो सोने के जो बर्तन में रखा हुआ खाना है ना, उससे क्या है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, जो कि आज़ादी की बासी रोटी है मतलब कि सूखी रोटी है, ठीक है। सोन के पिंजरा में आज़ादी भरम बरोबर होते, जैसे सोने के पिंजरे में मान लीजिए ना कि यदि पंछी बंद है ना तो भी वह गुलाम है, चाहे मतलब कि सोने के, चाहे पंछी चाहे सोने के पिंजरे में रहे, चाहे कहीं भी रहे, क्या है, उसको ना भ्रम होता है ना कि वो क्या है, आज़ाद है, वो आज़ाद नहीं होती है, ठीक है ना। तो हम अर्थात कवि कहते हैं, कवि कहते हैं कि जिस व्यक्ति को कुछ भी ज्ञान आज़ादी का ना कोई भी ज्ञान व महत्व के बारे में नहीं पता है और जिनके घर में क्या हो रहा है, दूसरों का शासन चल रहा है, दूसरे व्यक्ति का शासन चल रहा है, उनकी आज़ादी की बासी मतलब कि आज़ादी की जो सूखी हुई रोटी है ना, वो अमीरों के स्वादिष्ट भोजन से क्या है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। जैसे सोने के पिंजरे में कोई भी पक्षी बंद है ना तो उसे ऐसा महसूस होता है ना कि वो क्या है, आज़ाद है, लेकिन वो क्या रहती है, असलियत में वो गुलाम रहती है, ठीक है। अब इसका हम लोग प्रसंग क्या बोलेंगे, तो इस पंक्ति का प्रसंग हो जाएगा कि प्रस्तुत पंक्ति में कवि ने आज़ादी के ज्ञान व महत्व के बारे में बताया है, ठीक है। नेक्स्ट एंड लास्ट है, माढ़े पानी ह नई गावय खलबल खलबल गाना, बिना नहर उपजाए न बांधा खेत में एको दाना। देखिए सबसे पहले है माड़े पानी। माड़े पानी मतलब होता है रखा हुआ पानी। रखा हुआ पानी कभी भी ना क्या होता है, खलबल खलबल की आवाज नहीं करता है। अर्थात कवि कहते हैं कि रुका हुआ पानी या रखा हुआ पानी कभी भी ना कलकल मतलब कि पानी की तरह कलकल की आवाज नहीं करता है, मतलब गाना नहीं गा सकता। बिना नहर उपजाए ना बांधा खेत में एको दाना। जिस प्रकार बिना नहर के खेतों में या बिना बांध बनाए खेतों में एक भी धान या एक भी दाना उपज नहीं सकता ना, कवि यही कहते हैं ना कि जिस प्रकार बिना नहर अथवा बांध के खेतों, बिना नहर अथवा बांध के पानी की सिंचाई के बिना खेतों में एक भी दाना उपज नहीं सकता, अपन गोड़ के बंधना छोरय, ओला मिले ठिकाना। अपन गोड़ के बंधन, अपन गोड़, गोड़ मतलब होता है ना पैर। जब तक व्यक्ति अपने पैर में बंधे हुए गुलामी के जंजीर को नहीं तोड़ेगा ना, तब तक वह क्या होगा, आज़ाद नहीं हो सकता है। मतलब यदि हमें आज़ाद होना है ना, तो अपने पैर में बंधे हुए गुलामी रूपी बंधन को हमें तोड़ना होगा। आज़ादी है सब विकास के मरम बरोबर होते, और आज़ादी ही सभी व्यक्तियों के लिए क्या है, मरम के बराबर है। देखिए एक बार समझते हैं इसे फिर से। कवि कहते हैं कि रुका हुआ पानी या ठहरा हुआ पानी जैसे कलकल की कलकल की आवाज नहीं कर सकता, जैसे बिना बिना नहर व बिना बांध के खेतों में एक भी दाना का उत्पादन नहीं हो सकता, अर्थात बिना नहर या बांध बनाए फसल नहीं उपजाया जा सकता। जैसे व्यक्ति अपने पैरों में बंधे गुलामी रूपी बंधन को नहीं तोड़ेगा, तब तक उसके लिए आज़ादी पाना संभव नहीं है। अर्थात गुलामी की जो जिंदगी है ना, वो क्या होती है, नर्क से बदतर होती है। और आज़ादी ही क्या होती है, व्यक्तियों, व्यक्ति के लिए तथा राष्ट्र के विकास के लिए क्या होती है, मूल मंत्र है। यहाँ पर वही बताया गया, ठीक है। अब प्रसंग क्या लिखेंगे, तो प्रसंग हम लोग लिख सकते हैं ना कि इस पंक्ति में कवि ने आज़ादी के मूल मंत्र को बताया है, ठीक है। तो हमारा यहाँ चैप्टर आठ का सारांश, संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या खत्म होता है। आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि कोई भी डाउट होगा ना तो मुझसे आप पूछ सकते हैं, ठीक है। मैं आपके डाउट को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.